साब इसकी शोगों में किसी के प्यार में की कहानी में सवी का उठाया एक कदम अब कहानी को पलट कर रखने वाला है जहां पर रीवा की छोड़के जाने के बाद ना केवली शान उनसे नपरत करने लगे थे बलकि पूरी फोस्ते फैमली रीवा की शकल भी नहीं देखना चाहती थी अब हम देखने माले हैं कि जहां पर अकर साहिब आके खुलने के बाद सबसे पहले रीवा को अपने सामने बुला की नजराने वाली है क्योंकि अका साहिब को रीवा की अंदर वो दर्ड महसूस हो गया था जब वो परिशान थी जब वो बिमार हो गई थी तब उन्होंने रीवा की आखुमें देखा था वही अब हम देखने वाले हैं फैन्स की जहाँ पर अका साहिब को भी अब रीवा का सच खुट इशान पता के नज़राने वाले हैं कि वो आकिरकार किस मद्वूई की वज़ा से इस तरहां इशान को छोड़ कर गए थी तो आप कही न करी जीवा धीरे धीरे करके एक बार फिर से फोसली फामली के खरीब आने लगेंगी और इस तरहां से जीवा को फोसली फामली के खयाव रखते देख इशान के चेहरे पर भी होगी स्माइल और बही दूसरी तरफ इशान सवी की तो शक्ल भी नहीं देखना चाहते हैं और सवी तक मुसी बार कुछ देख कर पहुचने वाली है जी हाँ जहां पर सवी तक सबसे पहले शादी का जोड़ा पहुचेगा और उसके बाद एक ऐसा नोट जो सवी और पूरे चवन फामिल के तरफ बढ़ चुकी है अब किस तरह से सवी को अगला हिंट मिलता है उनकी आने वाली मुसीबत से जुड़ा हुआ जाने के लिए स्टाप्रस कि शो कुछ में किसी की प्यार में को लगता आ देख ते दी रहली मौकर सब्स्क्राइब करना बिल्कुल आप हुए